नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात करेंगे स्वाइन फ्लू के बारे में। H1N1 flu, जिसे कभी-कभी स्वाइन फ्लू भी कहा जाता है, एक प्रकार का इन्फ्लुएंजा ए वायरस है। साल 2009 और 10 में स्वाइन फ्लू सीजन दौरान एक नया H1N1 virus इंसानों की बीमारी पैदा करने वाला वायरस हुआ था, जिसे अक्सर स्वाइन फ्लू भी कहा जाता है। ये इन्फ्लुएंजा वायरस एक नया टाइप का वायरस है जो पक्षी और इंसानों को ज्यादातर संक्रमित करता है। ऐसे में डॉक्टर्स बताते हैं कि स्वाइन फ्लू के मामले में वृद्धि के लिए कई फैक्टर रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, जिसमें मौसमी बदलाव, तापमान में अचानक गिरावट, कम टीकाकरण दर, संक्रमण को लेकर जागरूकता की कमी और स्वास्थ्य की देखभाल ना करना जैसे कई फैक्टर शामिल हो सकते हैं। चलिए अब जानते हैं इसके लक्षणों के बारे में। स्वाइन फ्लू के लक्षण के बारे में डॉक्टर्स बताते हैं कि स्वाइन फ्लू के लक्षणों में बुखार, खांसी, गले में खराश, बंद नाक, शरीर में दर्द, सिर दर्द, थकान और कभी-कभी उल्टी या दस्त भी शामिल है। गंभीर मामलों में इसमें निमोनिया और रेस्पिरेटरी फेलियर भी हो सकता है। स्वाइन फ्लू के जोखिम फैक्टर्स से संक्रमित व्यक्ति के निकट संपर्क में रहना, कमजोर डेफिशिएंसी सिस्टम, कुछ पुरानी स्वास्थ्य स्थिति और जैसी अस्थमा डिजीजेस, हार्ट डिजीज और प्रेगनेंसी आदि भी शामिल रहते हैं। चलिए अब जानते हैं स्वाइन फ्लू से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले स्वाइन फ्लू से बचने के लिए वैक्सीन लगवाएं। इसके अलावा अच्छी स्वास्थ्य का पालन करना भी बेहद जरूरी है। साबुन और पानी से बार-बार अपने हाथों को साफ करें। बीमार व्यक्ति के निकट संपर्क से बचें और अनहेल्दी महसूस करने पर घर पर ही रहें। गंदे हाथों से बार-बार अपनी आंख, नाक और त्वचा को छूने से बचें। खांसते या छींकते समय टिश्यू का यूज कीजिए। अगर आप अपने अंदर इन्फ्लू जैसे लक्षणों के अनुभव करते हैं तो आपको खास तौर पर ध्यान देना चाहिए और डॉक्टर से एक बार जरूर सलाह लेना चाहिए। और अगर आप ऐसे किसी क्षेत्र में गए हैं जहाँ पे स्वाइन फ्लू का बहुत ज्यादा चलन है तो वहां पर जाने के बाद भी आप एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लीजिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे हेल्थ टिप्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।